हम दिन भर में दो तरह की लाइफ जीते हैं एक जो हमारे आसपास चल रही है और दूसरी जो हमें हमारा फोन और लापटॉप दिखाता है इन दोनों लाइफ में सबसे बड़ा फर्ग तो यही है कि एक नाचुरल है, रियल है तो दूसरी फिल्टर्ड और बनावटी आजकल हम सब लोग अपनी जिन्दगी का काफी टाइम इस फिल्टर्ड और बनावटी लाइफ को देखते देखते बिता रहे हैं और ये फोन, ये लापटॉप हमें खुछ से इतना चिपका के रखते हैं कि हम अपनी असली लाइफ को जीना भूल ही गए है फोन में घुसे रहने की वज़े से हम जहां होते हैं वहां पूरी तरह मौजूद नहीं होते और फिर इस से हम सब के माइन पे जो असर पढ़ रहा है वो तो हम जानते ही है तो मैं सोशल मीडिया का यूज बहुत जादा तो नहीं करती है लेकिन जितना भी करती हूँ मुझे पता है कि उतना ही मेरे माइन को हाइपर, कन्फ्यूज़, थौर्स और इंफॉमेशन से भरावार रखने के लिए काफी है तो क्योंकि हम सोशल मीडिया पर एक कोस देखते हैं फिर दूसरे पर स्विच करते हैं तीसरी रील देखी, आदी देखी वे चौते पर चले गए इन सब की वज़े से हमारे माइन को डिस्ट्राक्टड रहने की आदत बढ़ चुकी है यह तो मैंने अपनी असल लाइफ में भी देखा है कि जब कोई एक थौट आता है तो वो पूरा भी नहीं होता तब तक दूसरा आजाता है वो थोड़ा से सोचती हो तब तक कोई तीसरा थौट आजाता है और माइड में हमेशा ऐसे डिस्ट्राक्शन वाले थौर्स चलते ही रहते है मतलब एक लाइन में सोचना किसी एक टॉपिक पे गहराई से सोचना तो मुश्किल हो गया है मैं सोचा कि मैं एक हफ़ते के लिए सिर्फ एक हफ़ते के लिए अपने माइंड को फोन, लैपटॉप और इन सारे गैजट से दूर रखूंगे पहले दिन बिना फोन और लैपटॉप के बिताने में मुझे खास दिकत नहीं हुई मैंने अपनी नॉर्मल दिन चर्या बिताई और अपने आस-पास के लोगों से बाते करके थोड़ी जर्नलिंग करके अपना टाइम बिताया पहले ही दिन कहीं और बिजी न होने की वज़े से मैंने बारिश के भी खूब मज़े उठाए पहला दिन खतम होने को आगिया है मेरे बिना फोन बिना लैप्टॉप के चैलेंच का पहले दिन में मैं सहसाच बिताऊं तो मैंने से बहुत तगड़ा महसूस नहीं किया बहुत क्रेविंग नहीं हुए मुझे मुझे एका दिन तो आदत है मैं इतना भी फोन यूज नहीं जो यूजद को अधर राख करेविंग को अधर तो नहीं हो थी यूजद आ दो देखा विट नहीं है यूजद को एका दाधा कि नहीं है कि मैं अधर इन चीज़ों में इन बॉल्वव थी ज़ा दिन तो थी जाद्ध थी क्या आई गी बार दुब अइसा डिरीं चाहन दू तुम मैंहीता, अर्क नुहान ऑप्शन नी था तो मैं आरिष में देख रही थी, कोई और ऑप्शन नी था तो मैं मैं बेटके डाईरी लिख रही थी, कोई और ऑप्शन नी था तो बाहर बहुते हैं खाली चीजों को देख रही थी So overall day one, present moment में ज्यादा फोकस था, present moment में में ज्यादा प्रेजिंट थी So क्योंकि मैं पहाडों में गाउं के पास रह रही हूं तो मैंने सोचा कि मेरा आज का दिन गाउंवालों के इर्धिर भी बीतना चाहिए और इसलिए मेरा डेटू खेतों और गाउं के लोगों के साथ ही भीता So अभी खेत में सब धान लगा रहे हैं जैसा की दिखी रहा होगा धान मतलब चावल का पौधा और चावल के पौधे को ऐसे कीचड में लगा रहे हैं क्यूंकि उसको बहुत पानी ची होता इस वाले चावल को और इसलिए ऐसे लगा दे है और बॉपरे कितना गेर आई हैं? कितना गेर आई है? आदा मेर दूस में लगा है रुपाई रुपाई सब हो चुकी है खतम और हम बैठे हैं किसके साथ? हमारे साथ है नंदू नंदू अपने कोंड में लगावा है और हम आगे हैं नदी में नहाँ आने पहला दिन तो मेरा बड़े अराम में भी था लेकिन दूसरे और तीसरे दिन से मुझे थोड़ी थोड़ी बेचैनी स्टार्ट होगी थी मतलब जब मैं बिजी होती थी कुछ कर रही होती थी तो मुझे कोई फरक नहीं पड़ता था लेकिन जैसी जैसी मैं खाली बैठती थी मुझे समझ ही नहीं आता था यार करना क्या है मतलब योगा भी कर लिया खाना खालिया घर के काम कर लिये घूम भी लिये लोगों से बाते कर लिया सब हो गया लेकिन अब क्या करूं मैं यह देखकर बहुर शॉक्त थी कि हमें खाली बैठना क्या होता है तो पता ही नहीं मतलब मैं जानती नहीं कि अगर मैं इसी बैठी रहूं तो क्या करना है मैंने यह देखना है कुछ सोचना है कुछ observe करना है मतलब क्या करना होता है कई बर कई बैठ जाती थी फिर खड़ी हो जाती थी जब आपना फोन उठा लेती थी और बस गायब हो जाती थी तो आज मेरा 3rd day है नो फोन नो लैप्टॉप का और दिन बहर मैं मैं काफी सुई आज और मुझे बहुत अजीब लगा था जब मुठी है जब बहुत जयाएद है ये कि यह से नीजा, मैं मिना मूड्र हो यह कुछ यह सोगा ज्यँयार खैगे, ज़्यससे ऐगर थाकन से नीद आये यड़वत लगी सोने की चाहे खाली बैट हूँ जो भी करूँ सोना तो अलावड ही नहीं तो दिक्कत तो हो रही थी लेकिन मैं इसी उमीद में आगे बढ़े ही जा रही थी कि शायद शायद कुछ तिनों में मुझे समझ आ जाएगा कि खाली बैठना क्या होता है जब भी मुझे कोई thoughts आते थे, mind में कुछ clear नहीं होता था तो मैं journal लिखने लग जाती थी और रोज रोज लिखते रहने से मैंने देखा कि मेरे अंदर से thoughts flow करते जाते थे और मैं अपनी life के अलग-अलग topics के उपर लिख पाती थी जब कुछ और करने को नहीं होता था तो journaling लंबे time तक हो रही थी और बाते और गहरी इस बार मैंने अपने हर एक दिन को बिल्कुल भी planning नहीं किया था मैंने सोचा था कि जो भी सामने आएगा जो situation होगी जहां पर रह रही होंगी around जो लोग होंगे उसमें जो कर पा रही होंगी वो करूंगी क्योंकि अगर मैं इन साथ दिनों में प्लान में ना ले थी कि ये करूंगी वो करूंगी और busy हो जाती तो time निकली जाता लेकिन इस बार मुझे busy कम और movement में जादा रहना था काम कम और खाली जादा बैठना था एक और चीज़ जो मैंने इन दिनों में नोटिस की वो ये है कि क्योंकि मैं अपने काम से दूर थी अपनी वीडियो ना बना पा रही थी ना एडिट कर पा रही थी ना कोई script लिख पा रही थी मुझे अपना काम करने का बहुत मन कर रहा था मतलब जब भी मैं खाली बढ़ती थी मैं सुस्ती थी यार काश मैं कोई वीडियो बना लूँ ये एडिट कर लूँ वो एडिट कर लूँ वो सब मुझे याद आ रहा था जो जब मैं कर पाती हूँ तब मुझे याद नहीं आता और मैं अपने माइंड को भी यह कह रही थी वो चाहिए फिर वो मिल जाए तो कुछ और चाहिए और दिमाग का ये गेम कभी खतम नहीं होता इसलिए हम जहां भी होते हैं वहां पूरी तरह से नहीं होते जब भूख लगी होती है बहुत तेज तो लगता है और खाना आएगा न तो कितना खाना खाएंगे इतने मज़े स तो अब जाता है अब आपने माइंड के बहुत सारे पाटन्स को पकड़ा और अकेले बैठने की वज़े से मैं अपने माइंड की नेचर को जादा अच्छे से समझ पारी थी आखिर के दिनों में अकेले बैठे-बैठे मैं ऐसे ही गहरे थोर्स अपने साथ डिसकस करती थी मैंने रिलेशन्शिप, प्यार, पैसा, खुशी, हर एक चीज़ जो मेरे लिए इंपॉर्टन्ट है उसके बारे में खुछ से बात की कुछ से मैंने इन दिनों कई सवाल भी पूछे कि मैं कैसे जिंदगी बिताना चाहती हूँ और मुझे आगे कैसे बढ़ना है कई सवालों का तो मुझे बहुत गहरा जवाब मिला लेकिन कईयों का नहीं भी मिला बड़ जवाब मिले ना मिले मुझे ये तो clearly दिख रहा था कि यार अपने साथ बाते करना, अपने thoughts को समझना, हम क्या चाहते हैं, क्या नहीं चाहते हैं, हमारी खुशी कहा है, हमारा दुख कहा है, हमारा nature क्या है, वो समझना कितना जरूरी है मतलब अगर हमें पता ही नहीं होगा, हम क्या चाहते हैं, हम क्या सोचते हैं, हम कितना खुशी किस direction में है, कहां हमें जाना चाहिए, तो हम life में अच्छा कैसे कर सकते हैं, खुश कैसे रह सकते हैं आखरी दिन तक आते आते मैंने देखा कि social media से related thoughts mind में चलना बंद हो गए थे thoughts अभी भी mind में बहुत आते थे लेकिन अपनी life को लेकर, अपनी body, अपने mind के nature को लेकर आजपास के लोगों के साथ अपने relationship को लेकर जादा So, ऐसे thoughts normally भी हमारे mind में बहुत बार आते हैं कि यार relationship क्या होता है, प्यार क्या होता है, मेरा relationship कैसा है, पैसा चाहिए नहीं चाहिए, हर topic पे हम थोड़ा थोड़ा वैसे भी normally सोचते ही हैं लेकि normally क्या होता है कि जब हम थोड़ा सोचते हैं तब तक distraction आ जाता है हम बैठे हैं सोच रहे हैं फिर हमें लगा कुछ आगे नहीं पहुंच रहे है, फोन उठाया, फोन में लग गया कोई moment अच्छा लगा, कुछ पसंद आ रहा है कहीं observe करें कुछ अच्छा करें ओ यार फोन निकाल लेते हैं, movement कि अच्छा है ना, इसको record करते हैं जैसी camera खोला, उसको recording स्टार्ट की बस, mind हट गया वहां से, वो moment खतम मतलब phone, laptop, इन सब के चक्कर में सब अधूरा ही रह जाता है So finally, खाली बैठने और phone और laptop से दूर रहने की वज़े से मेरे सातों दिन बहुत गहरे भी थे एक तो thoughts बहुत कम होगे थे mind में, काफी शान्त हो गया था दिमाग और thoughts आते भी थे तो अपनी life से जुड़ी important चीजों को लेकर जादा आते थे दूसरा अपने आसपास की life, लोगों और चीजों में मेरा involvement जादा था और इतने time अकेले खाली बैठने की वज़े से मैंने देखा कि end तक आते आते मैं खाली बैठने में, अकेले बैठने में काफी comfortable हो गई थे तब मैं यह सोच रही थी कि यार साथ दिनों में मेरे में इतना change आ गया है कि मैं काफी घंटों-घंटों तक खाली बैठ पारी हूं, कुछ एक thought, एक seed में सोच पारी हूं, तो मुझे लग रहा था कि यार ऐसी अगर कई महीनों तक कर है इंसान, तो दिमाग तो क्या से क्या साथ दिखा रहा होगा, या कोई अपना experience बहुत बढ़ा चड़ा के बता रहा होगा, जादातर लोगों की skin एकदम clear होगी, या फिर जिंदगी slow motion और music के साथ बहुत beautiful लग रही होगी, असल जिंदगी slow motion में नहीं चलती, ना ही दिन भर का time lapse हम कहीं देख पाते हैं, हमारे असपास हर कोई हमेशा अच्छे कपड़ों में नहीं होता, ना सबकी skin glass clear होती है, अपने phone के through हम पूरा दिन बस दूसरों की life में जहांकते रहते हैं, वो क्या कर रहे हैं, कैसे लग रहे हैं, उनकी तौर परीके, उनका behavior जज़ करते रहते हैं, और फिर उनकी वो सच्ची duty life का थोड़ा सा हिस्सा देखकर उसे अपनी life से compare करने लग जाते हैं, मतलब अगर होट बड़े चल रहे हैं, तो आदमी को अपने होट छोटे लगने लग जाते हैं, सबकी skin glass clear दिख रही है, तो अपनी कुछ हजीब ही लग रही है, और फिर ये सब देखते देखते हम ये कि जब हम खाली बैठे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, तो क्या करना है, तो वो एक तरह का escape हो जाता है, मतलब अगर मुझे इस moment में समझ नहीं आरा, मैं क्या करूँ, तो एक चीज है वो, कि मैंने उठाई और बस मैं खो गई और time निकल गया, वो करना असान है, इसलिए हम सवाल का जवाब जरूर मिल जाएगा, और फिर जवाब सिर्फ इसी सवाल का नहीं, बलकि ऐसे ही कई और दबे हुए, important, गहरे सवालों का भी मिल जाएगा. झाल